भारतिय सम्विधान और बहुजन समाज डॉक्टर भीम राव अमबेदकर इस सम्विधान सभा के पिछले कार्य की और धयान देने से हविदित होता है कि जब यह प्रथम बार 9 दिसंबर 1946 इसवी को सम्वेद हुई उस समय से अब तक दो वर्ष ग्यारा महीने और सत्रह दिन हुए है यानि यह भाषन जो है जब अंतिम समय पारित जब किया जा रहा था दो वर्ष जो एक ग्यारा महा और जो अठारा दिन का जो पूरा वक्तव्य था उसके 18 दिन जब यह पारित किया जा रहा था अंगिकृत अदिनियमित और आत्म अरपित किया जा रहा था उस समय का भाषन है इस समय में सम्विधान सभाके कुल 17 सत्र हुए इन 17 सत्रों में से प्रथम 6 सत्र लक्ष मूलक संकल्प पारित करने और मूलाधिकार विश्यक, संग सम्विधान विश्यक, संग की शक्तियों विश्यक, प्रांतिय सम्विधान विश्यक, अल्प संख्याक वर्ग विश्यक, त मातवे आठवे नवे दश्वे और ग्यारहवी सत्रों में सम्विधान के मशोदे पर विचार हुआ सम्विधान सभा के इन ग्यारह सत्रों में 165 दिन लगे इनमें से सभा ने 114 दिन सम्विधान के मशोदे पर विचार करने में लगाए मसौधा समीती का निर्वाचन सम्विधान सभा ने 29 अगस्त 1947 को किया था उसकी पहली बैठक 30 अगस्त को हुई 30 अगस्त से उसकी बैठक 141 दिनों तक हुई और इस समय में वह सम्विधान का मसौधा तयार करने में लगी रही मसौधा समीती के लिए कारे करना यानि ड्राप्टिंग जो कमीटी थी उसके कारे करने के लिए सम्विधानिक परामर्श दाता द्वारा तयार किये गए सम्विधान के मूल मसौधों में 243 अनुक्षेद और 13 अनुसूचिया थी मसौधा समीती द्वारा जिस रूप में सम्विधान का प्रतम मसौधा सम्विधान सभा में बस्तित किया गया था उसमें 315 अनुक्षेद और 8 अनुसूचिया थी विजारस्थिती के समाप्तोंने पर सम्विधान के मूसौधे में अनुच्षेदों की संख्या बढ़कर 386 हो गई अपने अंतिम रूप में सम्विधान सभा के मूसौधों में अनुक्षेदों की जो कुल संख्या थी वह 395 अनुच्षेद और 8 अनुसूचिया है सम्विधान के मूसौधे पर भेजे गए कुल संसोदुनों की संख्या लगभग 7635 थी इन में से सभा में पेश किये गए संसोदुनों की संख्या 2473 थी इन तथों को मैंने इश्री वरणन किया है क्योंकि एक स्थिती ऐसी आ गई थी जब यहां कहा जा रहा था यानि जब यहां कहा जाता था कि कारसमाप करने में सभा ने बहुत अधिक समय ले लिया वह आराम से चल रही है और लोक धन का अपवय कर रही है गाउं में आग लग रही है और कहार नाचने में मस्त हैं कि कहावत चरितार्थ हो रही है कहा जाता था क्या यह शिकायत किसी रूप में भी नियायुक्त है आईए हम उस समय पर विचार करें जो अन्य देशों के समिधान सभाओं ने अपना समिधान बनाने में लगाया इनके कुछ उधारन लीजिए अमेरिका का सम्मेलन 25 में 1787 को हुआ और 17 सिकंबर 1787 में उसने अपना कारे समाप्त कर दिया अरथाद 4 माह में कनाटा का समिधान सम्मेलन 10 अक्टूबर 1864 को हुआ और 2 वर्ष 5 मा लगाते हुए 1867 में वह सम्मेलन विधी के रूप में पारिद हुआ और 1 वर्ष के बाद 20 709 को सम्मेधान ने विधी का रूप लिया यह सच है कि अमेरिका और दक्षिन अप्रिका के सम्मेलनों ने जितना समय लिया हमने उससे अधिक समय लिया है पर कनाडा ने जितना समय लिया उससे अधिक समय हमने नहीं लिया है और आश्ट्रेलिया से तो बहुत ही कम समय लिया इस कार में वे अतीत किये गए समय के अधार पर तुलना करने में दो बाते याद रखनी चाहिए एक यह कि अमेरिका, कनाडा, दक्षिन अफ्रिका और अस्ट्रेलिया के समय लिया के समय लिया के समय लिया है याद रखनी है कि अमेरिका, कनाडा, अस्ट्रेलिया और दक्षिन अफ्रिका के समय लिया के समय लिया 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 में में पूरा करने के लिए समिधान सभा को चाहिए कि वह अपने आपको बधाई दे मौसोदा समीती द्वरा किये गए कारे की पूर्णतया निंदा करना भी नजरुदीन अहमद ने अपना कर्तव ये समझ लिया है उनकी सम्मती में मौसोदा समीती द्वरा किया गया कारे के वल प्रसंसा ना करने के युग ही नहीं वरण वह निश्चित रूप से जिस स्तर का होना चाहिए स्तर से निम्ड स्रणी का है मौसोदा समीती दिवरा किये कारे के बारे में अपनी राय कायम करने का प्रतेक व्यक्ति को अधिकार है और अपनी राय कायम करने के लिए स्री नजुरुदीन आमद का स्वागत है स्री नजुरुदीन आमत समझते हैं कि मौसाधा समीती के किसी वेवैक्ति की अपेक्षा उनमें बुद्धिबल अधिक है मौसाधा समीती उनकी इस दावे पर आपत्ती करना नहीं चाहती है इसके विपरित यदि सभा उनको मौसाधा समीती में न्युक्त किये जाने के युक समझती तो मौसाधा समीती उन्हें अपने में पाकर उनका स्वागत करती यह समिधान सभा के निर्मान करनेमें उन्हों ने कोई स्थान नहीं मिला तो निश्चे ही इसमें मौसवधा समिटी का कोई दोश नहीं है यह सबस्ट है कि मौसवदा समिती के प्रति अपनी गिरना पर कट करने के लिए सी नजुरुदिन आमद ने उसका नाया नाम गड़ाय कि वह विशयांतर करने वाली समिती है सिरिन नजुरुदिन अहमद अवशी अपनी सूज से प्रशन होंगे पर वे यह नहीं जानते हैं कि कोशल सहीत विशयांतर करने और कोशल रहीत विशयांतर करने में अंतर है यदि महसोदा समीती ने विशयांतर किया तो वह पर सित्यों का पूर्ण ज्यान प्राप्त किया बिना नहीं किया उसने अकस्मात मचली पकरने के लिए बंसी नहीं भेकी वह जिस मचली के पीछे थी उसे प्राप्त करने के लिए उसने परिशित जलासेयों में खोज की किसी अच्छी वस्तू की खोज में लगना विशयांतर करने जैसी बात नहीं है यद्द़्ी स्री नजुरुदीन अमध का इस बात को मासॉधा समीती की प्रसंसा की रूप में कहने का आशन नौ था पर मैं उसे मौसोदा समीती की प्रसंसा की रूप में स्विकार करता हूँ मौसोदा समीती ने जिन संसों दिनों को दो सयुक्त समझा उनको वापस करने की और उनकी स्थान पर जो उसने अच्छे समझे उन्हें रखनी की हिम्मत और सचा यदि न दिखाई होती तो उस पर करतवे पालन न करने तदा जूठी मान मर्यादा की भावना रखने का भारी दोश लगता यदि कोई गलती हुई तो मुझे प्रसंता है कि मौसोदा समीती ने उन गलतीयों को मानने में आनाकानी नहीं की और उनको सुधारने में वह अगरसर हुई मुझे यह जानकर खुशी हुई कि सिवाए एक सदस्य के मौसोदा समीती दोरा किये गए कारे के प्रतिसमिधान सभा के सदस्यों ने समाने तया प्रसंद शात्मक भाव प्रकट किये मुझे विश्वास है कि मौसोदा समीती इस यथार्थ अविस्वीकरण को देखकर प्रसंद होगी जो इतने उदार शब्दों में प्रकट किया गया है इस सभा के सदस्यों दोरा तथा मौसोदा समीती के मेरे सयोगियों दोरा मुझ पर जो बधायों की वर्षा की गई है उसके कारण में प्रसंदा से इतना ओध प्रोथ हो गया हूँ कि उनके प्रती पुरणते आपने कृतकिता प्रकट करने के लिए मुझे शब्द ही नहीं मिलते समिधान सभा में अनुशुतित जातियों के स्वार्थों के रक्षा कराने के अतिरिक्त मैं अन्य किसी महानतर आकांग्छा को लेकर नहीं आया था मुझे स्वप्न में भी यस विजार नहीं हुआ था कि मुझे और भी बड़े-बड़े प्रकारियों को हाथ में लेने के लिए अमंतृत किया जाएगा इस कारण जब सभा ने मुझे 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 सवधा समीती में निमंतृत किया मुझे सवधा समीती का मैं कृतग्य हूँ कि उन्होंने मुझे में इतना विश्वास तता भरोशा किया तता मुझे अपना एक साधन बनाया और देश की सेवा करने का मुझे औशर दिया हर्षुद्वानी जो स्रया मुझे मिला है उसका वास्तों में मैं अधिकारे नहीं हूँ इसके अधिकारे स्री बियन राओ भी हैं जो इस समिधान सभा के समवधानिक परामर्श जाता यानि समवधानिक सलाहकार हैं और जिन्होंने मुझादा समीती के विचारार्थ समवधान का एक मोटे रूप में मुझादा बनाया कुछ स्रे मुझादा समीती के सदस्यों को मिलना चाहिए जिन्होंने जैसा कि मैं कह चुका हूँ 141 दिन तक बैठक की और उनके नए सुत्र खोजने के कोशल की बिना तथा विविन दृष्टिकोनों के प्रति सांसिल तथा विजारपुरन सामर्थे कोशल की बिना तथा विविन दृष्टिकोनों के प्रति सांसिल तथा विजारपुन सामर्थे की बिना इस सम्विधान को बनाने का कारितनी सफलता पुर्वक समाप्त नो हो पाता सबसे अधिक स्रय इस सम्विधान सभा के मुक मुसौदा लेखक स्री एसन मुखरजी को है बहुती जटील प्रस्थापनाओं को सरल से सरल तता सपष्ट से सपष्ट वैद भासा में रखने के उनकी योगता की बराबरी कठिनाई से की जा सकती है और नहीतना कठिन परिश्रम करने के उनकी सामर्थ की तुलना की जा सकती है इस सभा के लिए वे एक देन स्वरूप थे यदे उनकी सहायता ना मिलती तो इस समिधान को अंतिम रूप देने में इस सभा को कई और वर्ष लगते स्री मुखरजी के अधिनकार करने वाले करमचारियों को भूल नहीं करना चाहिए क्योंकि मैं जानता हूँ कि उनने कितना कठीन परिश्रम किया है और किस प्रकराण होनोंने कभी-कभी आदी रात के बाद तक भी काम किया है उनके स्रम और सयोग के लिए मैं उन सब को धन्यवाद देता हूँ मुशोदा समिथी का कार बहुत ही कठीन हो जाता यदिय सम्विधान विभिन विचार वाले व्यक्तियों का एक समुदाय मात्रों होती एक उखड़े हुए फर्ष के समान होती जिसमें कहीं एक काला पत्तर होता तो कहीं सफेद जिसमें प्रतेक व्यक्ति या प्रतेक समुदाय स्वाम अपनों को विधिवेता समझता सिवाई उपद्रव के और कुछ नहीं होता सभा में कांग्रेस पक्ष की उपस्तिती ने इस उपद्रव की संभावना को पुर्णत्या मिटा दिया और इसके कारण कारेवाहियों में वयवस्था और अनुशाशन दोनों बने रहे कॉंग्रेस पक्ष के अनुशासन के कारण ही मसोदा समीती यह निश्चित रूप में जान करकि प्रतेक अनुशेद और परतेक संसोथन क्या भागी होगा इस सम्विधान का संचालन कर सकी अतह इस सभा में सम्विधान के मसौदे के शांत संचालन के लिए कॉंग्रिस पक्ष ही स्रेय का अधिकारी है यदि इस पक्ष के अनुशासन को सब लोग मान लेते तो सम्विधान सभा की करवाही बड़ी निरस हो जाती यदि पक्ष के अनुशासन का कठोरता से पालन किया जाता तो यह सभा जी हुजूरों की सभा बन जाती सभागेवस कुछ द्रोही थे स्रीकामत, डॉक्टर पीएच देशमोक, सिर्शिधवा, प्रोफेसर सक्सेना और पंडिक ठाकुर्दास भारगव थे इनके साथ साथ मुझे प्रोफेसर केटी साह और पंडित हरदयनात कुंजरू का विलेख करना चाहिए जो प्रश्णों में उठाए वे बड़े सद्धान्त पुर्ण थे उनके सुझाओं को स्वीकार करने के लिए मैं तयार नहीं था इस बात से उनके सुझाओं का मुल्य कम नहीं होता और ना उनकी सेवा में कोई कमी आती है जो उन्होंने इस सभा की कारवाईव को रोचक बनाने में की है मैं उनका करतग्य हूँ यदि वे न होते तो मुझे वे औसर नहीं मिलता जो मुझे इस सम्विधान सभा में निहित सद्धानतों के व्याख्या करने के लिए मिला और जो इस सम्विधान के पारीत करने के अंतरवर्त कारिके पेक्षादिक महत्वपूर्ण था अंत में अध्यक्ष महोदे मुझे आपको धन्यवाद देना चाहिए कि आपने बड़ी उशल रीती से इस सभा की कारवाईओं का संचालन किया जिन लोगोंने इस सभा की कारवाईओं में भाग लिया है वे उदारता और सहर्द्याता को नहीं भूल सकते हैं कि जो आपने सभा के सदस्यों के साथ प्रदर्शित की ऐसे अवसर आये जबकि किवल पारिभाशिक अधार परमोसवदा समीती के संसोदुनों को रोकने का प्रयास किया गया मेरे लिए विवड़े चिंतापुन छणत है मैं आपका इस बात के लिए बड़ा कृतग्य हूँ कि आपने विधिवाद की समिधान निर्मान कारे पर विजय नहीं होने दी इस समिधान को जितना भी प्रतिरक्षा की जा सकती थी उतनी प्रतिरक्षा मेरे मित्र स्री अल्लादी कृष्म स्वामी अयर और स्री टीटी कृष्म नामचारी ने की है अताई सम्धान के गुणों के समद में कुछ नहीं कऊंगा क्योंकि मैं समझता हूँ कि सम्धान चाहे जितने भी अच्य हो यदि उसे कर्यानमित करने वाले लोग बुरे हो हैं तो वह निसंदे हैं बुरा हो जाता है समिधान का किर्याकरण पुर्णयता समिधान के प्रकार पर निर्भर नहीं करता समिधान के वल बिधान मंडल कारे पालिका और निया पालिका जैसे अंगों के लिए विवस्था कर सकता है राज के इन अंगों का कर्यानवयन जिन पर निर्भर करता है वह जनता और उसके द्वारा स्थापित किये गए राजनेतिक पक्ष हैं जो इसके इक्षा और निती का पालन करने की साधन है यह कौन कह सकता है कि भारत की जनता और उसके 25 प्रकार का विभार करेंगे किया वे अपने पर्योजनों को सिद्ध करने में सम्विधानिक साधनों को काम में लेंगे या वे क्रांतीकारी साधनों को अधिमान देंगे यदि वे क्रांतीकारी साधन अपनाते हैं तुझाहे सम्विधान कितना ही अच्छा हो यह कहने के लिए किसी देवदूत की आवशकता नहीं है कि वह असफल होगा तै इस सम्विधान पर बिना इस निर्देश के कि जनता और प्रतिपक्ष किस प्रकार की प्रविर्ती दिखा कोई निर्देश देना विर्त है इस सम्विधान की निंदा अधिकतर दोक्षेत्रों से की जाती है सामयवादी पक्ष द्वारा और समाजवादी पक्ष द्वारा वे क्यों इस सम्विधान की निंदा करते हैं क्या इसलिए कि यह सम्विधान वास्तों में खराब है मैं यह कहने का साहस करता हूं की नहीं है समयवादी पक्ष स्रमिकों की तानाशाही के सिधान पर आदृत समयधान चाहते हैं वे समयधान की इसकारण निंदा करते हैं कि यह संसधी लोकतंतर पर आदृत है समाजवादी दो बाते पहली बात जो वे चाहते वया है कि यदि उनके हाथ में शक्ती आ जाएगी तो बिना प्रतिकर दिये सारी नीजी संपती के राच्टी करण करने या समाजी करण करने की स्वतंत्रता सम्धान द्वारा उन्हें मिलनी चाहिए दूसरी बात समाजवादी यह चाहते हैं कि सम्धान में वर्णित मुलाइजिकार नेरपेक्ष तता बिना किसी परिशीमा के होने चाहिए जिसे कि एदून के पक्ष के हाथ में शक्ती आजाए तूने आलोचना करने के लिए ही नहीं वर्ण राजु को उलटने तक के लिए पूरी-पूरी आजादी मिल जाए यही मुख्य बाते हैं जिनके अधार परी समिधान के निंदा की जाती है मैं यह नहीं कहता हूँ कि संसदी लोकतंतर का सिधान तिरानेतिक लोकतंतर का आदर्श स्वरूप है मैं यह नहीं कहता हूँ कि बिना प्रतिकार के संबती अर्जन न करने का सिधान तितना पवित्र है कि इसकी अवहलना ही नहीं की जा सकती मैं यह नहीं कहता हूं कि मुलाधिकार कभी निरपेक्ष नहीं हो सकते हैं और उन पर जो परिसीमा लगाई गई है उनको कभी नहीं उठाया जा सकता है हाँ मैं यह अवश्य कहता हूं इस सम्विधान में जो सद्धान तनिहित हैं वे इस वर्तमान पिढ़ी के विचार हैं और यदि आप इस कथन में कुछ अतिशयोक्ती समझें तो मैं यह कहूंगा कि यह सम्विधान सभा के सदस्यों के विचार हैं तो फिर इनको सम्विधान में नहीत करने के लिए मौसदा समीती को दोश क्यों और फिर मैं तो यह कहता हूं कि सम्विधान सभा के सदस्यों को विदोश क्यों महान अमेरिका निवासी रानितगे जे फर्शन ने जिसने अमेरिका के सम्विधान निर्मा में प्रमुक कारे किया कुछ बड़े ही गंभीर विचारव्यक्त की हैं जिनकी उपेक्षा सम्विधान बनाने वाले कभी नहीं कर सकते हैं एक स्थल परोणने कहा है बहुमत की इक्षा से अपने आपको किसी बंधन में डालने के लिए एक विसिष्च राष्ट के रूप में हम प्रतेक पीढ़ी को मान सकते हैं पर वर्तमान किसी भी अनवर्ती पीढ़ी को किसी अनदेश के निवासियों से अधिक बंधन में नहीं बान सकती है एक और अनिस्थल पर उन्हें कहा है राष्ट के उप्योग के लिए स्थापित समस्याओं को उनके उदेश्यों के रूप बनाने तक के लिए भी न चुआ जा सकता है नो उनमें रूप भेद किया सकता है क्योंकि जनता के लिए नियास के रूप में उनके प्रबंध करने के लिए जो विक्ति इन्यूक्त किये जाते हैं उनमें दिक्तर निशकारण मान लिये जाते हैं यह विचार संभव है कि एक शाशक के दुरप्योग से बचने के लिए कल्यानकारी हों पर स्वयम राष्ट के लिए बड़े मुर्खता पूर्ण हैं फिर भी हमारे वकील और पूजारी इसनी सिधान पर प्रचार करते हैं और मानलिजे कि पुरवर्टि पिड़ी का आधार हमसे अधिक सुद्रडः था उसे हम पर विध्यों के आरोपन करने का अधिकार था जो हमारे लिए अपर परवर्टनिय है और उसी प्रकार से हम भावी पीडियों के लिए विधी बना सके और उन पर प्रभाव डाल सके जिन में परिवर्तन करने का उन्हें अधिकार न हो तो ठीक है यह संसार मृतकों का है और जीवन जीवन नहीं है मैंनी वेदन करता हूँ जे फर्षन ने जो कुछ कहा है वह किवर सती ही नहीं वरण परमशत्य हैं इस पर कोई आपती हो ही नहीं सकती जे फर्षन द्वारन यदारत सधान का यदि समिधान सभा पालन न करती तो वह अवश ही दोश ही का नहीं वरण निंदा तक का पात्र होत जनता को समिधान में संसोधन करने का दिकार न देकर जैसा कि कनाडा में है या समिधान के संसोधन को औस आधारण निबंदो और शर्तों की पूर्ती के दिन रखर जैसा कि अमेरिका और अस्ट्रेलिया में है सभाने समिधान पर अपनी अंतिम अच्च्वतता की मोहर लगाने का काम करने से अपने आपको रोका ही नहीं वरण इस सम्विधान के संसोधन करने के एक बड़ी ही सुविधाजनक प्रकिरिया उपबंदित की है इस सम्विधान के किसी भी आलोचक को मैं यह जुनोती देता हूं कि वह अशिद्ध करें कि संसार में कहीं भी किसी सम्विधान स प्राप्त नहीं कर सकते हैं तो यह नहीं समझा जा सकता है कि जन्साधारण उनके असंतोस में उनका साथ दे रहा है सम्विधानिक अर्थ कि केवल एक ही बात है जिसको मैं निर्देश करना चाहता हूँ इस बात की बड़ी शिकायत की गई है कि इसमें केंद्रिय करन बहुत अधीक है और राजों की इस्तिती नगर पालिकाओं जैसी कर दी गई है यह सपश्च है कि यह विचार कबल अतिशयोक्ती ही नहीं है बलकि यह इस बात के प्रतिमिध्याधारणा पर भी अधृत है कि समिधान यह अथार्त रुप में किनकीन बातों के लिए प्रयास करता है केंद्र और राजों में परसपर संबंद के विचाय में उस मुलाधिकार को ध्यान में रखना आवश्यक है जिस पर यह संबंद निरभर करता है फेडरल शाषन पद्दती का यह मुल सिधान्त है कि विधाई और कारेपालिका प्रादिकार का विभाजन केंद्र और राजों में केंद्र द्वारा निर्मित किसी बिति द्वारा नहीं होता वर अणश्वयम समिधान द्वारा किया जाता है यहिया समिधान करता है हमारे समिधान के दिन राज अपने विधाई और कारेपालिका अधिकार के किसी प्रकार से भी केंद्र पराशृत्र नहीं है इस विज़े में केंद्र राजों किस्तिती समान है या अनुभाव करना का ठीन है कि ऐसे समिधान को केंद्रवादी किस प्रकार कहा जा सकता है यह हो सकता है कि विधाई तताकार्यपाली का प्राधिकर के प्रवर्तन के लिए केंद्र को जितना ख्षेत्र किसी अनफेडरल समिधान में दिया गया है उससे अधिक ख्षेत्री समिधान में दिया गया है यह हो सकता है कि अवसिष्ट सक्तियां केंद्र को दी गई हो और राज को न दी गई हो पर फेडरल शाषन पद्धती की मुखबाति यह नहीं है यह शिधान्त हमारे समविधान में नीथ हैं इसमें कोई भ्रम हो ही नहीं सकता अतै यह कहना गलत है कि राज केंद्र के दिन रख दिये गए हैं केंद्र अपनी स्विक्षा से इस वी भाजन में कोई पईवर्थन नहीं कर शकता है और नन्यापायलिका कर शकती है या ठीकी कह गया है नियायालय रूप भेद कर सकते हैं पर वे एक के स्थान में दूसरी बात नहीं रख सकते हैं नए अतरकों के रूप में वे पहली निर्वर्चनों का पुनरिक्षन कर सकते हैं नए दृष्टिकों उपस्थित किये जाते हैं एक सीमा तक दशाओं में विव्याजन पं नहीं कर सकते हैं वर्तमान शक्तियों की वे एक व्यापक रूप योजना दे सकते हैं पर किसी प्राधिकार में स्पस्थ रूप में दी गई शक्ती को वे किसी अनप्राधिकार को नहीं सौप सकते हैं अतह केंद्री करण के समंध में लगाया गया प्रतम अभियोग जो फे कर लेना चाहिए पर इन अतिक्रमनकारी शक्तियों के होने के कारण इस समिधान की निंदा करने से पुर्व कुछ बातों पर ध्यान देना चाहिए पहली बातिया है कि ये अतिक्रमनकारी शक्तियां इस समिधान का शांतिकाले रूप नहीं है उनका परियोग और प्रवर्तन स प्राक्वनकारी शक्तियों को देने में अर्चित को स्विकार नहीं करते हैं वे ऐसा प्रतीत होता है कि इस विजय के मुल में जो समस्या है उसका स्पष्ट ग्यान नहीं रखते हैं। अधिकार और कर्तविकी एक गुथी है शांतिकाल में यह प्रश्ण पस्तित नहीं होता क्योंकि विधी सरलता पूर्वक क्रण्यान वित होती है। वाद हे तू इस अंतिम रूप में किसी नियाय मंडल की विधी निर्वचन द्वारा निश्टित नहीं किया जा सकता। विधी को तत्य के नुरूप होना चाहिए और यही विधी का दोश है। जब इन सब बातों को दूर कर दिया जाता है तो किवल यह प्रश्ण रह जाता है कि कौन प्राधिकारों यानि कौन प्राधिकारी नागरिक की अवशिष्ट निश्ठा का अधिकारी है। केंद्र अधिकारी है या संघटक राज इस समस्या का हल इसी प्रश्ण के उतर पर निर्भर करता है जो इस समस्या पर सारभूत प्रश्ण है। इसमें संदेह नहीं हो सकता कि जनता के एक विशाल भाग की समति के लिए समति के नुशार अपात काल में नागरिक की अवसिष्ट राज भक्ती केंद्र के प्रती होनी चाहिए न की संघटक राज के प्रती। क्योंकि केंद्र ही सारवजनिक लक्ष के लिए तथा समूचे देश के समानी हित के लिए प्रत्नशील हो सकता है आपात काल में परयोग करने के लिए केंद्र को कुछ अतिक्रमनकारी शक्तियां देने के पक्ष में अप्रमान है और फिन आपात शक्तियों द्वारा संघटक पर क्या भार डाले जाते हैं इससे अधीक और कुछ नहीं कि आपात में अपने स्थानी हीतों के साथ साथ समुचे राष्ट की सम्मती और हीतों का भी विजार किया जाए। पर विशय पर मैं अपने विचार को व्यक्त करूँ 26 जनवर 1950 को भारत एक स्वतंतर देश होगा हर्श्वनी उसकी स्वाधिनता का क्या परिणाम होगा क्या वह अपनी स्वाधिनता की रक्षा कर सकेगा या उसको फिर खोदेगा मेरे मन में सरप्रथम यह विचार आता है वह यह बात नहीं कि भारत कभी स्वाधिन न रहा हो बात यह है कि एक बार वह पाई हुई स्वाधिनता को खो चुका है क्या वह दुबारा भी उसे खो देगा यही वह विचार है कि जिसके विशाय में भविष्ट के प्रती में बहुत चिंतित हूँ जो तथी मुझे बहुत परिशान करता है वयह कि भारत ने पहले एक बार अपनी स्वाधिनिता कोई ही नहीं परण अपने ही कुछ लोगों की कृत घंदता तथा फूट के कारण वह स्वाधिन ताग आई गई हुई मुहमद बिन काशिंद वरा सिंद पर आक्रमण करते समय दाहर राजा के सेनापती ने मुहमद बिन काशिंद के अभिकरताओं से घूश ले ली और अपने राजा की और शयुद करने से मना कर दिया वह जैचन था जिसने महमद गोरी को भारत पर आक्वन करने और पृत्वी राज से युद करने के लिए निमंतरन दिया और अपनी तता सोलंग की राजाओं की साहता का वचन दिया जब शीवाजे हिंदूों की मुक्ती के लिए युद कर रहा था उससे में अन्य मराठा सरदार और राजपुत राजा मुगल बादसाओं के और शे युद कर रहे थे जब अंग्रेज सिख सास्कों को मिटाने में लगे हुए थे सिखों का मुक से नापति गुलाब सिंग चुपचा बैठा रहा और सिख राज को बचाने में उसने सहता नहीं की 1857 में जब भारत के एक विशाल भागने अंग्रेजों के विरुथ स्वाधिनिता के संग्राम की गोशना की तो मुक दर्शों की भाती सीख खड़े खड़े तमाशा देखते रहे क्या इसी इतिहास की पुनराविर्ति होगी इस विचार से मैं चिंतित हूँ इस तत्य के कारण की जाती और मतमतांतर के रूप में हमारे प्राचियन दुश्मनों के साथ हम विरुधी रायनितिक मतमतांतर के अधार पर कोई रायनितिक पक्ष बनाते चले जा रहे हैं यह जिंता और भी अधिक उगरूप धारण कर लेती है क्या भारत मत मतांतरों को देश से स्रिष्ठ मानेंगे या देश को मत मतांतरों से स्रिष्ठ मानेंगे मैं इस बात को नहीं जानता हूँ पर यह सत्य है कि यदि वे इस पक्ष यानि वे ये पक्ष मत मतांतरों को देश से स्रिष्ठ मानते हैं तो हमारी श्वाधिनिता फिर संकट में पढ़ जाएगी और समवतह सदेव के लिए हाथ से जाती रहेगी इस संकट से हम सब को द्रड होका रक्षा करनी चाहिए अपने खून की अंतिम बुंदों से अपनी स्वाधिनिता की रक्षा करने के लिए इसका यह अर्थ है कि उस दिन से भारत में जनता के लिए जनता द्वारा जनता की सरकार होगी यही विचार फिर शे मेरे मस्तिस्क में आता है उसके इस लोक्तांत्रिक शमिधान का क्या होगा क्या इसकी रक्षा कर सकेगा या इसको फिर खोदेगा यह दूसरा विचार है जो मेरे मन में उत्पन होता है और मुझे पहले विचार की भाती व्यथीत करता है यह बात नहीं है कि भारत लोगतंत्र की को जानता ही न था एक समय जब भारत गंडराजों से सुसजित था और जहां राजा थे वहां भी या तो वे निर्वाचित होते थे या उनके अधिकार सीमित रहते थे उनको परमाधिकार प्राप्त न होते थे यह बात नहीं है कि भारत संसद या संसदी प्रकिरिया से परशित न था बहुत भिक्षुक संग के अध्यान से विदित होता है कि कवल संसदी नहीं था, संग संसद के अत्रिक्त और कुछ नहीं होते थे, वरण आधुनिक यूग में संसदी प्रकिरिया के जितने भी नियम हैं, उन सबसे ये संग परिशित थे, उनके यां बैठने के प्रबंध समं संदी नियम, प्रस्तावों, संकल्पों, गणपूर्ती, उन मोधक, मतगणना, शलाका द्वरामदान, अविश्वास प्रस्ताव, पहले निरणा हुए अभियोग इत्यादी संबंधिन नियम थे, यदे पि बुदिन नियमों को संग की बैठकों में लागो करते थे, पर उ जैसे देश में जहां लोकतंतर के एक दिर्ग काल से अपरियुक्त करने से यह एक नई सी वस्तू समझी जाती है, संभवतया लोकतंतर के स्थान पर तानाशाही से के होने का संकट वरतमान है, यह बहुत कुछ संभव है कि यह नवजात लोकतंतर अपना स्ववरूप बनाय पर वास्तों में अपने स्थान पर ताना शाही के स्थापना करते यदि कोई दुरगटना होती है तो दूसरी संभावना के साकार होने की अधिक आशा है यदि हम लोकतंत्र को के वल उरूप में ही नहीं वरण यधार्थ में बनाय रखना चाहते हैं तो हमें क्या करना चाहिए मेरे विचारा नुसार सबसे पहले हमें यह करना चाहिए कि अपने सामाजिक और आर्थिक उदेशों के पूर्ती के लिए हम समविधानिक रीतियों को द्रड़ता पुरवक अपनाएं इसका आर्थिया है कि क्रांति के निर्मम रीतियों का हम परत्याग करें इसका आर्थिया है कि सबी ने अवग्या असायोग और सत्यागरह की रीति का हम परत्याग करें आर्थिक तता समाचिक उदेशों की पूर्ती के लिए जब कोई मार्ग न रहे तब तो इन असमविधानिक रीतियों का अपनाना बहुत कुछ रुप में नियापुर्ण हो सकता है पर जब समविधानिक रीतियों का मार्ग खुला हुगा है तो इन और सम्विधानिक रितियों का अपनाना कभी निया संगत नहीं हो सकता है ये रितियां और आजकता के सुत्रपात के तरिक्त और कुछ नहीं है जितना सग्र इनका प्रत्याग किया जा उतना ही अमारे लिए अच्छा है दूसरी बार जो हमें करनी है वया है कि हम उस सावधानी को बरते हैं जिनको हम जौन स्ट्वाड मिलने उन सब को बरतने के लिए का है जो लोग तंत्र को बनाये रखने में रुची रखते हैं वया है कि किसी भी महान व्यक्ति के चरणों को में अपने स्वातंत्र को चढ़ान न दें या उसे वे शक्तिया न असों पें जो उसे उनी की संस्थाओं को मिटाने की शक्ति दे महान व्यक्तियों के प्रती जुन्होंने जीवन पर्यंत देश की सेवा की हो किर्टग्य होने में कोई बुराई नहीं है पर किर्टग्यता की भी सीमा है आर्लेंड के दिसभक्त डोनियल ओकोनल ने इस विशे में ठीक ही कहा है अपने सम्मान को खोकर कोई पुरुष किरतग ये नहीं हो सकता अपने सतित्व को खोकर कोई स्त्री किरतग ये नहीं हो सकती उसका भारत की राजनीती में इतना मर्थपुन स्थान है कि जितना किसी अन्य देश की राजनीती में नहीं है धर में भक्ती आत्म मुक्ष का मारग हो शक्ती है पर राजनीती में भक्ती या वीर पूजा पतन तथा अंततह तानाशाही का एक निश्चित मारग है तीसरा काम जो हमें करना है वह यह है कि किवल राजनीतिक लोकतंतर से ही हमें संतुष्टी नहीं हो जानी चाहिए अपने राजनीतिक लोकतंतर को हम समाजिक लोकतंतर का रूप भी देना चाहिए हमें समाजिक लुगतंत्र का क्या अर्थ है इसका अर्थ जीवन के उस मार्गे से है जो स्वातंत्र्य, समता और बंधुत्व को जीवन के सिधन्थों के रूप में अबेग्यात करता है स्वातंत्र समता और बंधुत्व के इन सिधान्तों को इन तीनों के एक सन्युक्त रूप से प्रतक प्रतक मदोक रूप में नहीं समझना चाहिए इन्हें तीनों का मिलकर एक इस प्रकार का सन्युक्त रूप बनता है कि एक का दूसरे से विक्षेद करना लोकतंत्र के मुल अभ्यूजन को ही विफल करना है स्वातंत्र को समता से प्रितक नहीं किया जा सकता समता को स्वातंत्र से प्रितक नहीं किया जा सकता स्वातंत्र विहिन समता व्यक्तिकत उपक्रम का हराश करेगे बंदुत्व के विना स्वातंत्र और समता अपना स्वाभाविक मार्ग ग्रहन नहीं कर शक्ती उनको प्रविर्थ करने के लिए स्वीपाही की आवश्चता है यह तत्त स्विकार करते विया में कार्यारंब करना चाहिए कि भारती ये समाज में दो बातों का प्रुनत्याभाव है उनमें से एक समता है समाजिक स्तर पर हमारे भारत में एक ऐसा समाज है जो क्रमानुशार, निश्चित और समता के सिधान पराशित है जिसका आर्थ कुछ व्यक्तियों के उन्नती और कुछ का पतन है आर्थिक स्तर पर हमारा एक ऐसा समाज है जिसमें कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास अतुल संपती है और कुछ ऐसे हैं जो नीरी निर्धनता में जीवन बिता रहे हैं जबी जनवर 1950 को हम विरोधी भावनाओं से परिपूर्ण जीवन में परवेश कर रहे हैं राजनितिक जीवन में हम समता का विभार करेंगे और सामाजिक तथा आर्थिक जीवन में असमता का राजनीती में हम एक व्यक्ति के लिए एक मत और एक मत का एक ही मुल्य के सिधान को मानेंगे अपने सामाजिक और आर्थिक जीवन में अपनी सामाजिक और आर्थिक ववस्था के कारण एक व्यक्ति का एक ही मुल्य के सिधान का हम खंडन करते रहेंगे इन विरोधी भावनाओं से परिपूर्ण जीवन को हम कब तक बिताते चले जाएंगे यदि हम इसका बहुत काल तक खंडन करते रहेंगे तो हम अपने रानेतिक लोकतंत्र को संकट में डाल देंगे हमें इस विरोध को यथा संभव सिग्रही मिटा देना चाहिए अन्यथा जो असमता से उडित हैं वे लोग इस रानेतिक लोकतंत्र की उसरशना का विद्वन्स कर देंगे जिसका निर्मान इस सभा ने इतना परिस्रम के साथ किया है एक दूसरी वस्तू जिसका हमारे यहां अभाव है वह बंदुत्व के सिधान्त का अविस्वी करण है बंदुत्व से क्या विप्राय है बंदुत्व से विप्राय समस्त भारतवार्थियों के भाईचारे की भावना से है यदि भारतवासी सब एक हैं तो यह वर्षिधान्त है जो समाजिक जीवन को एकता तथा द्रड़ता प्रदान करता है इसको प्राप्त करना कठीन है यह कितना कठीन है इसका नुमान जेम्स ब्राइस की उस कहानी से लगाया जा सकता है जिसका जेकरुनों ने संजुक्त राज अमेरिका के बारे में अमेरिकी कॉमन वेल्थ विसाइपर अपनी कृती में किया है मैं स्वाइम ब्राइस के शब्दों में इसे कहना चाहता हूँ कुछ वर्ष पूर अमेरिका का पोस्टेटेंट एपिसकोरपल गिर्जागर अपने वार्षिक सम्मेलन में अपनी पुजा की पदती के पुरारेक्षन में सनलगन था यह वांचनिय समझा गया कि छोटे छोटे वाक्यों की प्रार्थनाओं में एक प्रार्थना समस्त जनता के लिए पुरस्थापित की जाए और एक प्रशिद नए इंगलेंड के पुजारी ने यह शब्द प्रस्थापित की एक हे इश्वर हमारे राष्ट को आशिरवाद दू दूपर बात तक छण स्विकार करने के पक्षात इस वाक्यों को दूसरे दिन पोनर विर्शार के लिए प्रस्तूत किया गया और उस समय जन साधारन इस शब्द राष्ट पर राष्टी एकता के बहुती अधिक निश्चित अभिश्वी करन के रूप में अर्थ लगाते हुए इतनी आपत्यां उठाई इस शब्द को छोड़ना पड़ा और यह शब्द रखने पड़े ए ईश्वर इन संजुक्त राजों को आशिरवाद दीजिए संजुक्त राज अमेरिका में उस समय जब यह घटना हुई थी तब इतना कम एक के भाव था कि अमेरिका के लोग यह नहीं समझते थे कि उनका एक राष्ट है यदि संजुक्त राज अमेरिका के लोग या नहीं सोच सकते थे कि उनका एक राष्ट है तो भारत वार्षियों के लिए अह सोचना कितना कठीन है उनका एक राष्ट है मुझे वे दिनियाद हैं जबकि राणीती में दखल करने वाले भारत वासी भारत की जनता शब्दों पर आक्रोश प्रकट करते थे वे भारती राष्ट शब्दों को अधिक चाहते थे मेरी यह सम्मती है कि इस बात में विश्वाश करके कि हमारा एक राष्ट है हम एक बड़े मयाजाल में अपने आपको डाल रहें हजारों वेक्तियों में बटी हुई जनता किस प्रकार एक राष्ट हो सकती है जितना शिग्र हम यह अनुभाव कर लें कि अभी हम राष्ट शब्द के सामाजिक और मनवग्यानिक अर्थ में राष्ट नहीं है उतना ही अमारे लिए लावदायक होगा क्योंकि यह अनुभाव कर लेने पर ही हम एक राष्ट बनने की अविशकता का अनुभाव करेंगे इस लक्ष को प्राप्त करने के मार्ग और साधनों के बारे में वे गंभीर चिंतन विचार करेंगे इस लक्ष की प्राप्ती बहुत कठीन है संजुक्त राज अमेरिका में जितनी कठीन थी उससे कहीं अधिक कठीन है संजुक्त राज अमेरिका में जातिये समस्याना थी भारत में जातियां हैं ये जातियां राश्टियता की विरोधिनी हैं सरप्रथम इस कारण की ये समाजि के रूप में होना चाहते हैं तो हमें सब कठी दायों पर विजय प्राप्त करनी है क्योंकि बंधुत्व तब ही सत्य हो सकता है जबकि एक राष्ट हो बंधुत्व के बीना समता और स्वातंत्र की जड़ उतनी ही गहरी हो सकेगी जितनी रंग की सत्ष की जड़ होती है जो कार्य हमारे सामने हैं उसके बारे में मेरे विचार हैं हो सकता है कुछ लोग को ये अच्छे न लगें पर इस बात का विरोध नहीं किया जा सकता कि इस देश में राजनितिक शक्ती एक दिर्ग काल से चंद लोगों के अधिकार में ही रही है अधिकांस लोग केवल भारवाही पशु ही नहीं वरण बली पशु तक रहे हैं और हैं इस एक आधिकार ने उन्हें केवल अपनी दशाशुधारने के अवसर सही मन्चित नहीं रखा वरण इसने उनमें से उस तत्व तक को निचोड़ लिया जिसको जीवन का महत्व कहा जा सकता है ये पददलित वरग शाशन करने के लिए बेचैन है पददलित वरगों में इस स्वानुभूती की प्रेरणा को वरग संगर्ष या वरग युद कारूप करण नहीं करने देना जाए इससे सभा में विभाजन हो जाएगा वह दिवस बास्तों में प्रळय दिवस हो काकियों की जैसा अबरहाम लिंकान ने ठीक ही कहा है कि जिस सभा में ही स्वय मतभेद हो वाधिक काल तक नहीं टिक सकती यानी सभा जो बनाने वाली है समविधान को या विधान को उसमें मतभेद नहीं होना चाहिए तो जो है अता उनकी आकांशाओं की जितने शिकर पूर्ती की जाएगे उतनी अधिक चन्द वेक्तियों की देश की उसकी स्वाधिनिता को बनाये रखने में तता उसकी लोकतांत्रिक और उपरेखा को बनाये रखने में भलाई है यह तभी हो सकता है जबकि समता और बंदुत्व की स्थापना जीवन के सब अंगों में हो इसी कारण मैंने इन पर इतना जोर दिया है सभा को मैं और अधिक कष्ट देना नहीं चाहता हूँ इसमें संदे नहीं कि स्वाधिनिता हर्स का विशय है पर हम यह न भूलें कि स्वाधिनिता ने हमारे उपर महान उत्तरदाईत्व डाल दिये हैं स्वाधिनिता के कारण अब हमारे पास किसी तुरूटी के लिए अंग्रेजों पर दोश जानने का भाना नहीं रहा यदि तत एतपश्चात कोई तुरूटी होती है तो सिवा अपने स्वयम के हम किसी अन्य को दोश नहीं दे सकते हैं तुरूटी होने का पड़ा भारी भै है काल बड़ी तिवरकृती से बदलता चलता रहा है जनता जिसमें हमारे देस की जनता भी सामिल है नई विचारधाराओं से प्रभावित हो रही है जनता द्वारा शाशन से वह परिशान होती चली जा रही है वह जनता के लिए सरकार बनाने के लिए तैयार है और इस बात के प्रति उदासीन है चाहे वह जनता की जनता दवारा सरकार हो या नहो यदि हम इस सम्विधान का रक्षन करना चाहते हैं जिसमें हमने जनता के लिए जनता दवारा जनता की सरकार के शृधान्त की प्रतिष्ठा करने का प्रयास किया ह तो हम इस बात का संकल्ब करें कि बुराईया हमारे मारग में हैं और जनके कारण जनता के लिए सरकार को जनता द्वारा सरकार से अधिक पसंद करती है उन बुराईयों को समझने में वेलम बना करें और उन बुराईयों को दूर करने के उपक्रम में दौरबले न दिखाएं देश की सेवा करने का यही मार्ग है इससे अच्छे मार्ग से में परक्रित नहीं है धन्यवाद डॉक्टर भीवराम अंबेतकर तो इस प्रकार हमने डॉक्टर भीवराम अंबेतकर का वह प्रशिद एतिहासिक भासन सुना जो उन्होंने सम्विधान सभागे जो अंतिम दिन का जो पैठक था उसमें यानि जो भारती सम्विधान दो बर्शे 14 मां और 18 दिन में बना था उस अंतिम दिन में जो भासन था उसका अंस इसमें न सिर्फ सम्विधान का निचोड था अतीत की स्मृतियां थी और भावी भविश्य के आने की सुख भूगाहट थी और साथी साथ उन्हों संकटों पर भी उन्होंने प्रकाश जाला था जो हमारे सामने उपस्तित को सकती थी बहुत बहुत धन्यवाद